हाँ जी, जय हिंद एवरीवन, मैं सुमित कुमार आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। जो बच्चा इंजीनियरिंग करना चाहता है, वैसे तो अपने देश में मैक्सिमम जनता ट्वेल्थ के बाद इंजीनियरिंग की तरफ ही भागती है, लेकिन उसमें भी फिल्टर लग जाता है कौन अच्छे कॉलेज से करता है और कौन अच्छे कॉलेज से नहीं करता है। जो बच्चा अच्छे कॉलेज से करता है उसकी जो लाइफ की स्ट्रगल है कंपेरेटिवली कम हो जाती है, because college में जाता है तो प्लेसमेंट्स गारंटीड हो जाती है जो अच्छे कॉलेज में जाएगा तो। अगर वो खराब कॉलेज में जाता है तो सिचुएशन थोड़ी सी मतलब बदल जाती है, क्योंकि उसको उसके बाद भी उसको स्ट्रगल करनी पड़ती है जॉब लेने के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूं कि मैं रीजन स्पेसिफिक चल रहा हूं, because बच्चा ना मोस्टली अपने रीजन में कॉलेज ढूंढना चाहता है। कुछ इसमें कॉलेज काफी ऑब्वियस निकल कर आएंगे जैसे आईआईटीज। मैं बताना चाह रहा हूं कि नॉर्थ इंडिया में अपने अच्छे अच्छे कॉलेजेस कौन से हैं। नॉर्थ इंडिया के कॉलेजेस मैं बात करने वाला हूं बीटेक के लिए, ठीक है। कुछ ऑब्वियस कॉलेज निकल के आएंगे, कुछ जो स्टेट से कॉलेजेस हैं, कुछ प्राइवेट कॉलेज भी मैंने डाले हैं। तो प्राइवेट खराब मतलब प्राइवेट गवर्नमेंट सब मैंने डाल दिया है। बीस इक्कीस कॉलेज की लिस्ट में निकाल कर आया हूं। इसके अलावा भी और भी कॉलेजेस हो सकते हैं जो बेटर हो, लेकिन मुझे लगता है कि मतलब बेस्ट तो यही है यार, ठीक है जी। चलो जी, सबसे पहले तो no doubt IIT Delhi. IIT Delhi अगर देखो, अगर आप आईआईटी में जाना चाह रहे हो, ऑब्वियसली आईआईटी मद्रास आज के टाइम पे टॉप कर रही है, खड़गपुर, दिल्ली, बॉम्बे, कानपुर, ये सब एक ही मतलब थाली के चट्टे बट्टे टाइप में होते हैं, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आप दिल्ली से बिलोंग करते हो, आसपास एरिया से बिलोंग करते हो, तो you must opt for IIT Delhi. इसके अलावा कानपुर मैंने बताया नॉर्थ में आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा Roorkee, Roorkee is also a good name. Obviously अगर आप आईआईटी दिल्ली, कानपुर और रुड़की में से मिल रहा हो तो आप दिल्ली कानपुर में से चुनना, ठीक है। अगर बाई चांस जैसे ऐसा हो रहा कि यहाँ पे कंप्यूटर साइंस मिल रही है, ठीक है, रुड़की में, और किसी और कॉलेज में दूसरी आईआईटी में आपको कोई लोअर ब्रांच मिल रही है, लोअर मतलब जो अलाइड ब्रांचेस होती है वो मिल रही है, तो must go for this IIT Roorkee computer science, या फिर कोई भी ऐसे मतलब अगर इससे मेन स्ट्रीम मिल रही है और उनमें अलाइड स्ट्रीम मिल रही है तो you can opt for this, वरना अदरवाइज तो वही ज्यादा अच्छी है, ठीक है जी। इसके अलावा वाराणसी, इसमें दो तीन आ जाती है, वाराणसी, रोपड़, और मैं दिखाऊंगा एक और मंडी भी आएगी इसमें, अभी आगे आएगी मंडी। ये तीन आईआईटीज हैं। अगेन अगर आपको आईआईटी का सिर्फ टैग चाहिए, अगर आपको आईआईटी का सिर्फ टैग चाहिए तो you can go for this, वरना इनसे अच्छी प्लेसमेंट जो भी नई आईआईटीज है इनसे अच्छी प्लेसमेंट कुछ स्टेट के कॉलेजेस भी दे देते हैं, जो मैं आपको दिखाऊंगा मैं, ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली आईआईटी का टैग भाई जरूरी होता ही है, ठीक है। इन कॉलेज में अगर जाओ तो my recommendation is go for main branches only, because जो आपकी मेन ब्रांचेस होंगी और आईआईटी का टैग भी होगा तो you will excel, ठीक है। लेकिन अगर इनमें भी अलाइड ब्रांचेस मिल रही हैं और किसी अच्छे स्टेट के कॉलेज में, चाहे आपको स्टार्टिंग में लगे कि नहीं यार मैं तो आईआईटी में हो सकता था, नहीं हुआ, मेरे साथ बहुत ऐसे बच्चे थे, मैं खुद एनएसआईटी से पढ़ा हुआ हूँ, इसमें आएगा वो भी, जो बच्चे ऐसी आईआईटीज को छोड़ के एनएसआईटी में पढ़ रहे थे एंड आज बहुत अच्छे सेटल है। आईआईटी का टैग स्टार्टिंग में लगता है कि यार आईआईटी आईआईटी आईआईटी, लेकिन अगर आपको इनमें अलाइड ब्रांचेस मिल रही हैं और आपको स्टेट के अच्छे कॉलेज, जिनका नाम मैं बताऊंगा, स्टेट के अच्छे कॉलेजेस में मिल रही है, अगर आपको जैसे एनआईटी या फिर इनमें मिल रही है मेन ब्रांच, तो you should go for main branch, ठीक है। चलो जी ओके, तो ये तो हो गया। अब मैं कुछ बता देता हूँ, आईआईटी रोपड़ का भी सेम सीन है। जामिया मिलिया इस्लामिया सस्ते में और अच्छी प्लेसमेंट देता है बच्चा। मैं गया था ट्राइडेंट ग्रुप में प्लेस हुआ था, तो यहाँ से तीन बच्चे आ रखे थे एंड अच्छा, मतलब एक अच्छा है, अच्छा सस्ते में और अच्छा है, मतलब मैं ये नहीं कह रहा दिल्ली में से अच्छे नहीं है, दिल्ली में से अच्छे हैं, मैं दिखाऊंगा अभी, लेकिन it is a good in terms of placement. Specifically मैं मैकेनिकल एंड सिविल की बात करूं तो इट इज गुड। चलो जी, थापड़, अगर मैं आपको बोलूं प्राइवेट कॉलेजेस में दो टॉप बताओ नॉर्थ इंडिया में, तो बच्चे एक आएगा बिट्स पिलानी जिसको आगे बताऊंगा, दूसरा आता है Thapar. They are literally very good, specifically in computer science and electrical, they are very good, they have good placements, ठीक है। तो थापड़ इज गुड बच्चे। पहले थोड़ा और अच्छा हुआ करता था और अब थोड़ा सा वो हो गया, लेकिन फिर भी ठीक है। बिट्स पिलानी हर चीज में अच्छा, फीस ज्यादा, लेकिन मैं कहता हूं हर चीज में अच्छा। मतलब कुछ लोग इसको आईआईटी से भी कंपेयर कर देते हैं, तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ बहुत गलत है, लेकिन बिट्स पिलानी का एक तो एल्यूमिनाई बहुत ही स्ट्रोंग है, तो you would have contacts बहुत ही अच्छे लेवल पे, ठीक है। और ओवरऑल बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर है, करिकुलम है, the way they lead the students it's really very good. मतलब आपको कोई अच्छा स्टेट कॉलेज मिल रहा हो ना और बिट्स पिलानी मिल रहा हो, तो मतलब सोच सकते हैं बिट्स पिलानी के बारे में ना। आईआईटी से मैं नहीं कहता बिकॉज आईआईटी का अपना एक रुतबा है, लेकिन लेवल वही है, पढ़ाई का लेवल बहुत जबरदस्त है, सिखाते बहुत कुछ है, लेकिन स्टिल मतलब बहुत जबरदस्त, मतलब इंप्रेसिव। जो भी बच्चा इससे पढ़ा है मेरे जान पहचान में, they are doing excel in that. Monday का मैंने बता ही दिया। देखो दिल्ली, दिल्ली में, दिल्ली के पेरीफेरी में बताता हूं मैं। अच्छा इससे, अच्छा मेरी ये ना रैंकिंग नहीं है, कभी भी ये सोच लो कि रैंकिंग है, ना ना ना, रैंकिंग नहीं है बच्चे, ये रैंकिंग मत सोचना इनको, ठीक है। और अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं इनसे, रैंकिंग नहीं है ये। दिल्ली के पेरीफेरी में अगर आपका एडमिशन जो मैंने बताया प्राइवेट कॉलेजेस में नहीं हो रहा है या फिर अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में नहीं हो रहा है, अमंग प्राइवेट कॉलेजेस जो ठीक ठाक प्लेसमेंट दे देता है वो एमएटी है। महंगा पड़ता है लेकिन प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटीज देता है, बिकॉज बहुत ही ह्यूज कैंपस एंड काफी कंपनीज आती है। तो पॉइंट इज, अगर आप दिल्ली के आसपास वाले एरिया से किसी से बीटेक करना चाह रहे हैं तो MAT will provide you more options.
ठीक है। और भी बहुत सारे हैं, M I T will provide you more option. ये रैंकिंग नहीं है कहीं भी, किस रैंकिंग मत समझ लेना इसको, अभी इससे तो ऊपर बहुत कॉलेजेस हैं, ठीक है। जयपुर MNIT very famous बच्चे, मेरे, मेरे हिसाब से जयपुर का one of the best colleges MNIT Jaipur, worth it. मतलब स्टेट, जयपुर के, मतलब सॉरी राजस्थान के स्टेट कॉलेजेस में बढ़िया, मस्त एकदम। एनएसयूटी जो पहले एनएसआईटी हुआ करता था, मैं यहीं से पढ़ा हुआ हूँ, मेरी यादें थे, ये मेरा ही वाला ब्लॉक है, ये भी मैकेनिकल वाला ही ब्लॉक है। तो एनएसआईटी की कंप्यूटर साइंस तो फैबुलस है बच्चे। आईआईटीज की छोड़ छोड़ के यहाँ पे कंप्यूटर साइंस लेते हैं। देखो सीधा सीधा हिसाब है, एनएसआईटी में दो टॉप, मतलब दिल्ली में दो top college after IIT, one is DTU Delhi Technical University and another one is NSIT. अगर आप जाना चाहते हो मैकेनिकल सिविल इन फील्ड्स के लिए, गो फॉर डीटीयू बच्चे। अगर आप जाना चाहते हो computer science IT, go for this. Simple से मैं इस वैसे दोनों बराबर ही कॉलेज हैं, फील्ड्स में डिफ्रेंशिएट कर लो। अगर आप, मैं क्लियरली बता रहा हूँ, अगर आप मैकेनिकल सिविल में जाना चाहते हो तो भाई डीटीयू इज बेटर। अगर आप कंप्यूटर साइंस आईटी इस, इस टाइप वाली फील्ड में जाना चाहते हो, एनएसआईटी इज बेटर। मेरा दोनों में हुआ था, लेकिन उस टाइम गाइड करने वाला कोई नहीं था। मुझे मैकेनिकल वाली तरफ जाना था और मैं एनएसआईटी गया था, उल्टा कर दिया, समझ रहे हो। वहां पे मुझे प्रोडक्शन इंडस्ट्री मिल रही थी, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस एंड ऑटोमेशन मिल रही थी, मैं यहाँ गया। खैर वो बात अच्छी है कि आज ओवरऑल सब कुछ बढ़िया है और ठीक है, लेकिन मतलब मैं एक एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। दिस इज, वैसे दिल्ली में आफ्टर आईआईटी यही दो कॉलेज हैं जिनमें आपको एडमिशन मिलता है तो लाइफ आपकी जन्नत है, सक्सेसफुल है, बता रहा हूँ। यूपी की तरफ जाओ तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, इसके अलावा मैं जिसमें नहीं डाला है एक महर्षि मंडेश्वर, मतलब ट्रिप एम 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 करके है, एम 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 करके है, मतलब उससे मेरे प्रोफेसर थे, उन्होंने मुझे बताया था, मैंने इसमें तो लिस्ट में नहीं मिलता है, गवर्नमेंट कॉलेज ही है स्टेट का, उतना पॉपुलर नहीं है लेकिन ठीक ठाक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कॉन्ट्रोवर्सीज में रहती है, लेकिन do provide a good option, specifically अगर आपको हायर स्टडीज के लिए जाना है तो this is good. NIT Kurukshetra North India में one of the prestigious college, ठीक है। एनआईटी कुरुक्षेत्र टॉप एनआईटीज में आता है ऑब्वियसली वारंगल के बाद, लेकिन मतलब you can consider DTU, NSIT, NIT बराबर बराबर level. Doctor B R Ambedkar National Institute of Technology Jalandhar, reputed above average college, ठीक है। Motilal Nehru Institute of Technology Allahabad, UP के अच्छे कॉलेजेस में एक बच्चा, दो तीन कॉलेज अच्छे निकलते हैं उनमें से अच्छा है, ठीक है। जोधपुर, आईआईटी जोधपुर वाला सीन वही है जो आईआईटी मंडी रोपड़ वाला सीन है ना, वाराणसी सेम, वही सेम सीन।
दिल्ली में अगर आपको एनएसआईटी, डीटीयू, जामिया इनमें ना मिले, ऑब्वियसली आईआईटी के बाद एक आईजीडीटीयू डब्ल्यू और है, अगर आप मतलब वो स्पेसिफिकली फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है, वो इन्हीं के लेवल का है जो मैंने बताया, डीटीयू एनएसआईटी के लेवल का ही हो, और उनका फॉर्म वॉर्म भी सेम भरा जाता है। उसके बाद अगर आप मेल कैंडिडेट हो, अगर आपको ये कॉलेजेस नहीं मिलते हैं, गो फॉर बच्चे आईपी। आईपी इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, इसके अंदर बहुत सारे कॉलेजेस आते हैं, ज़्यादा अच्छी है इनकी यूनिवर्सिटी जो द्वारका में है, दिल्ली के द्वारका में सेक्टर चौदह में है, वो एकदम बेस्ट है। और इसके अलावा चार पांच कॉलेजेस हो रहे हैं, जैसे महाराजा अग्रसेन, सूरजमल, और ये तो प्राइवेट होंगे दोनों, और कुछ गवर्नमेंट कॉलेज जैसे जीबी पंत, ठीक है, ये अच्छे कॉलेज है। लेकिन दिल्ली में मतलब पॉइंट इज कहीं बाहर आप जा रहे हो, ये शायद फोटो किसी और की लगा दी है, कहीं बाहर आप जा रहे हो उससे बेटर मेरे हिसाब से यहाँ से कर लो। इसके अलावा दिल्ली में एक और अच्छा कॉलेज बच जाता है, ट्रिपल आईटी दिल्ली, ये भी अच्छा है। पहले एनएसआईटी में जब मैं एनएसआईटी में पढ़ा करता था उस टाइम इनका और हमारा कैंपस सेम था, मतलब इन्होंने उधार पे हमारा कैंपस लिया हुआ था उस टाइम पे। अब इनका अलग से अलग से अपना कैंपस ओखला में है। This is also good specifically for computer science students, only for computer science students. बाकी ब्रांचेज मुझे पता नहीं कि अब इन्होंने शुरू करी है या नहीं करी है, लेकिन triple IT Delhi is very good if you are planning for computer science. अच्छी, इसमें रैंकिंग भी अच्छी चाहिए होती है आपकी, है ना, ठीक है जी। पैक, वेरी फेमस पैक, इसमें एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग है जो बहुत ही कम कॉलेज में पाई जाती है, शायद आईआईटी बॉम्बे में है, अच्छे जो कॉलेज में और इनमें, ठीक है। तो very famous for that. Mechanical भी अच्छी है, कंप्यूटर साइंस भी ठीक ठाक है, मतलब one of the good college in North India, ठीक है। पंजाब यूनिवर्सिटी के अंडर बहुत सारे, लेकिन अगर मेन कैंपस से करोगे तो ज्यादा फायदा रहेगा। It is a above average college, वो जो जलंधर वाला दिखाया था उसके लेवल के मान लो आप, ठीक है। तो ये रहे मेरे अकॉर्डिंग ये बेस्ट कॉलेजेस मैंने आपको बता दिए, ठीक है। एंड थोड़ी सी यादें ताज़ा कर लूँ तो दिस वाज माई कॉलेज। एक अच्छा कॉलेज आपको एक अच्छी पर्सनैलिटी बनाता है, ठीक है। आज मैं जो हूँ, मैं जब कॉलेज में गया था तो बहुत ही अलग था, मतलब लेवल <laughs> अलग था, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा बिल्कुल ही गवार टाइप में, बट बहुत फर्क हो, बहुत फर्क आ चुका है। The way I interact with people, बहुत चेंज आए हैं। वो कॉलेज का बैकग्राउंड, जिस टाइप के लोग आपके आसपास रहते हैं वो चेंज करते हैं। तो चूज प्रिसाइसली, अगर आपकी अच्छी रैंकिंग वैंकिंग है, चूज प्रिसाइसली, ठीक है। और आपको इस टाइप की और वीडियोस चाहिए, कोई और आपके मन में डाउट्स हो तो definitely you can mention in comments, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। जितनी मुझे नॉलेज है उसके हिसाब से बेस्ट आपको मैं डिलीवर करूंगा, ठीक है। इस टाइप की बेहतरीन वीडियोस के लिए do subscribe the channel and मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।